वर्ग नवम में संस्कृत कक्षा में एक क्वेश्चन रहता है रचनात्मक कार्य में लेटर। लेटर में दस ऑप्शन होंगे और दस मंजूषा मिलेगा। दस ऑप्शन रहेंगे और आप नज़र डालें कि दस मंजूषा होगा। कठिनताया मंजूषा देख रहे हैं, सधन्यवाद मंजूषा देख रहे हैं, महोदय मंजूषा देख रहे हैं, निवेदनम मंजूषा देख रहे हैं, आज्ञाकारी शिष्य मंजूषा है, प्रधान प्राचार्य महोदय मंजूषा है, बाधा मंजूषा है, कार्यालय मंजूषा है, धनाभावे मंजूषा है, शुल्क प्रदानम मंजूषा है। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस दस हैं, दस खाली जगह है, हमें इसे भरना है। अब याद रखें, जैसे मंजूषा में प्रदत्त क्वेश्चन दिया है कि मंजूषा में प्रदत्त सहायता से शुल्क फ़ी फ़ीस माफ़ करने के लिए प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है। सेवायाम मान्य प्रधानाचार्य महोदय। अब मंजूषा में होगा प्रधानाचार्य या प्राचार्य महोदय होगा? हाँ प्राचार्य महोदय, आप देखें कि मंजूषा में है, प्राचार्य महोदय हम लिखेंगे। उसके बाद क ख ग विद्यालय और ब नगरम। नंबर टू में महोदय। महोदय, आप नज़र डालेंगे महोदय आंसर मंजूषा में है, महोदय। महोदय, उसके बाद सौविनयम निवेदनम अस्ति। जिस प्रकार हम सामान्यतया लेटर लिखते हैं उसी बार सौविनयम निवेदनम अस्ति। यत मम पिता एकस्मिन विद्यालय विद्यालय होगा या कार्यालय, मेरे पिता एक कार्यालय में लिपिका हस्ती कर्मचारी हैं। मेरे पिता एक कार्यालय में कर्मचारी हैं। तस्य परिमित वेतने, उनका सीमित वेतन में परिवारस्य पंच सदस्यानां निर्वाह, परिवार के पाँच सदस्यों का निर्वाह कठिनतया क्रियते, कठिनता से किया जाता है। कठिनतया क्रियते, कठिनता से किया जाता है। विद्यालय से शुल्क प्रदानम तो असंभवमेव। विद्यालय का फ़ी माफ़ कर, फ़ी देना तो असंभव है। धनाभावे मम अध्ययने धनाभावे मम धने बाधा नो स्यात्। धन के अभाव में मेरे पढ़ाई में बाधा नहीं हो। पहला में धनाभावे लिखेंगे नंबर सेवन में, एट में बाधा लिखेंगे। अतः मम शुल्कम क्षमाम कृत्वा अनुग्रह करोन्तु भवंत मेरे फ़ी को माफ़ करने की कृपा करेंगे। सधन्यवादा लिखेंगे नौवा में, और भवताम आज्ञाकारी शिष्य, आपका आज्ञाकारी शिष्य, इस प्रकार दस शब्द को इस लेटर में भर के हम उसे पूरा करेंगे। इस लेटर को सही ढंग से पढ़ेंगे पहले। आप सामान्यतया इसका मंजूषा number one, number two, number three, number four, number five करके भी लिख सकते हैं, लेकिन नियम है कि आप लेटर को पूर्णतया परीक्षा में उतारें, उसमें जितने मंजूषा हैं उसको सही ढंग से अंकित करें। जब भरें तो नीचे में अंडरलाइन कर दें कि मैंने ये शब्द भरा है। इस प्रकार इस लेटर को हम पूरा भरेंगे या नहीं हो सके, अगर ऐसा नहीं कर पाए तो आप number one, number two, number three दे करके उसमें जिसमें जो शब्द भरे उसको भर दें, तो आप उसमें पाँच नंबर आपको मिल जाएँगे। इस प्रकार पत्र लेखनम पाँच नंबर का आसानी से आप जवाब करेंगे।